इसमें इस वीडियो में हम देखेंगे screening of transformants हम कैसे करते हैं सबसे पहले screening होगा कि हम transformants को select करना है सबसे पहले हमें यह पता होना चाहिए transformant क्या हुआ है transformant वो cell वो organism या वो crop हुई जिसमें हम नया gene जो है या foreign gene जो हमरे desired gene है उसको हम introduce करते हैं तो हमें कैसे पता चलेगा कि उसके अंदर gene जो है वो चला गया है यह हमें कैसे पता चलेगा यह हमें किसे पता चलता है marker से marker क्या होता है सबसे पहले आप यह दिमाग में रखिए कि जो marker होता है वो gene होता है जीन ही होता है अब आगे देखें कि इसमें क्या क्या चीज़ें जो होती है तो देखिए एक concept आता है vector का vector क्या होता है vector हमारे desired gene carry क ये जो है ये vector है जो हमारे पास सबसे जो commonly used vector जो होता है रहा हमारे पास वो है PBR 322 मान लेजे ये PBR 322 ये है भी PBR 322 तो इसमें क्या होता है इसमें markers होते हैं ये आप देख रहे हैं यहाँ यहाँ पर Gajd wand जो इसको हम कहते हैं Marker, अब क्यों कहते हैं Marker यह आगे हम देखेंगे, तो यह मान लिजे यह उपर वाला जो Shaded Portion है, यह Insert Gene, ठीक है, तो जो यह मेरे पास जो बन गया न यह इसको हम कहते हैं, R-DNA या Recombinant DNA, A-M-P-R क्या है, Marker है, अब दिमाग में आप यह रखें कि A-M-P-R जो है, वो Marker है, अब नीचे देखिए, मान लिजे, मेरे पास यह चार E-Colai है, ठीक है, जब में इन E-Colai को, अब मुझे पतक, यह जो नीचे, जो मेरे पास ट्राफ है, या डबा जो है, इसमें मैंने क्या रखा, A-M-P-Celine रखा, अब जिन E-Colai में, यह मेरा Plasmid गया ह देगा, लेकिन, जिस E-Colai में, यह नई प्रेजन्ट होगा, मेरा Recominate DNA, वो जो होगा, वो मर जाएगा, तो यह एक Marker हो गया ना, यह, यह Mark कर रहा है न, कि भाई, जो, यह हमें बता रहा है, कि इसमें जो है, आपका Recominate DNA चला गया है, इसलिए हम इस Gene को कहेंगे, Marker Gene, ठी ठीक है, और देखिए, यह तो आया है, Antibiotic Resistant Gene, एक और Marker प्रेजन्ट होता है, एक और Marker प्रेजन्ट होता है, एंजाइम प्रेडूसिंग जीन का, अभी रुकिए, अभी एक सेकंड, देखिए, जैसे LAK Z है न, LAK Z जीन जो है, यह क्या प्रेडूस करता है, देखिए, य X-Gal है, यह माल लिए, यह एक अ, modified version brighter रृट जार फिर, थिक है, X-Gal, इसको आफ ऐसे याद रहिए, घ्ल, जो यह इसका color होता है, जी gladde viruses है, जैसी इसका color होता है, जब इस पर beta-galactosides, यह effectively होता है, तो यह क्या बनाता है हमारे पास, यह product बनाता है, जो कि blue color का होता है, ठ जिसमें मैं अपने desired gene को carry करूँगा, जो insert gene को desired gene होगा, उसको मैं carry करूँगा, तो जो आप देख सकते हैं, यह lag z gene है, तो जो insert होगा, वो इसके बीच में चला जाता है, जो मैं insert करूँगा ना, वो इसके बीच में चला जाएगा, तो जब इसके बीच में चला जाएगा, जो में क्या डालूगा, x-gal डालूगा, x-gal क्या था, white color का substance था, जो कि blue color में convert हो रहा था, किसे? ब叟ाझ गलेक्टोसाइडे से, जो प्रोड्यूस हो रहा था, lag 서olus यह अभ यहां पर जब ब叟ाझ गलेक्टोसाइडेdon प्रोड्यूस ही नहीं होगा उन बैक्टीरिय, उन इकॉलाई में जिसमें ये insert हो चुका है जो हमारे desired gene है क्योंकि वो insert और जब नहीं होगा तो इसका मतलब है कि जो हमारे medium का color blue में change नहीं होगा जब blue में color change होगा तो हमें पता चल जाएगा तो हमें mark हो जाएगा ये कि भाई जो desired जो हमारे पास desired gene है वो उस equali में उस bacteria में किसी भी organism में चला गया है और इस process को हम कहते है insertional inactivation यहाँ पर होगे न जब insert हुआ तो inactivate हो गया lexate gene यह producing नहीं कर पाया बीटे के लेक्टोसाइड है जो white को blue में product में convert कर रहा था इसको दुसरी इसको दुसरा भी एक नाम दिया गया है blue white conversion का thank you